जी स्टूडेंट्स, अब आप cash crops and food crops के बारे में देख सकते हैं। कैश क्रॉप्स जिससे आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हासिल होता है, वो क्रॉप्स इन फसलों से बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हासिल हो, वो है कॉटन यानी कपास, जिससे जो है कपड़े बनते हैं, धागा बनता है, ठीक है, रेशमी धागा और जैसा कॉटन क्लॉथ के लिए और भी बहुत कॉटन क्लॉथ होते हैं और बहुत से कॉटन से चीज़ें बनती हैं, ठीक है। फिर आ गया शुगर केन, गन्ना, तंबाकू, ऑयल सीड यानी ऑयल सीड में आता है आपके जिन बीजों से तेल निकलता है। फूड क्रॉप्स, फूड क्रॉप्स जो आपकी डेली बेसिस पे फूड्स ग़िज़ाई अजनास इस्तेमाल होती हैं। ग़िज़ाई फसलें जो हैं वो कौन से हैं? वीट, गंदम, राइस, चावल, मेज़, मकई, बार्ले जो है वो जवार, बाजरा, ग्राम जो होते हैं वो आपके चने होते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद है आपके जो आपके बुक का पेज नंबर सेवेंटी टू पे आप देखें राइस है। राइस चावल को कहते हैं। चावलों की फसल जो है ज़्यादातर गर्म मरतूब इलाके में होती है, यानी मतलब बहुत ज़्यादा हॉट टेम्परेचर इसके लिए ज़रूरत होती है, ठीक है। और ये जो है इसके अंदर बहुत ज़्यादा पानी की भी सख्त ज़रूरत होती है। इसमें अगर आप देखें फर्स्ट बुक के पेज नंबर सेवेंटी टू पे rice is an important kharif crops in Pakistan. आपने अभी हमने पहले पढ़ा है कि दो टाइप्स होती हैं क्रॉप्स की। एक होती है खरीफ क्रॉप्स जो बहुत सख्त मौसम में होती हैं, गर्म मौसम में होती हैं और इसके अंदर जो होता है और जो दूसरी है वो रबी क्रॉप्स होती हैं, ठीक है। तो राइस कौन सी क्रॉप है? खरीफ क्रॉप है। Kharif crop in Pakistan, hot humid climate, abundant rains and rich soft soil is best suited for this इस क्रॉप, ठीक है। यानी मतलब अगर देखो कि बहुत सख्त गर्म जो है वो क्लाइमेट की ज़रूरत होती है। अबेंडेंट रेन यानी बहुत ज़्यादा अबेंडेंट कहते हैं कसरत से, कसरत से बारिश होना और जो है सॉइल का मिट्टी का नर्म होना is best suited for this crops, इसके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है इस फसल के लिए। Not only hot climate, hot climate के अलावा is necessary at the time of sowing, जब इसे उगाया जाए, but water should remain stand in its fields, यानी जो खेतों में जहाँ पे ये उगाया जाए खेतों के अंदर पानी खड़ा रहे, ठीक है, पानी एक मिनट के लिए भी वहाँ पे ख़त्म ना हो। एक्स्ट्रा फ्लडिंग, अगर सैलाब आ जाए और अबंडेंट रेन और कसरत से बारिश is favourable for rice crops, ये राइस क्रॉप्स के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। आप राइस क्रॉप्स के प्रोडक्ट्स भी देख सकते हो स्टूडेंट्स, आपने बिरयानी वगैरह में इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा राइस के और भी बहुत से प्रोडक्ट्स में इस्तेमाल होते हैं।
और इसकी रोटी भी बनती है। और अगर देखा जाए तो मीठी रोटी और भी बहुत सी चीज़ों में राइस इस्तेमाल होते हैं, राइस के लड्डू भी बनती हैं, ठीक है। वीट देखें, वीट कहते हैं गंदम को, जो गंदम रोज़ाना हम गंदम यानी हम रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं, गंदम का आटा जो होता है वो रोटी हमारे घर रोज़ ही बनती है, ठीक है, आटे की। तो वो गंदम से ही आटा हासिल होता है। तो जो गंदम है वो पाकिस्तान में जो है वो बहुत से इलाकों में काश्त होते हैं, बहुत ती, तीन प्रोविंसेस में काश्त होती है। सबसे ज़्यादा अगर हम देखें तो वीट है। Wheat is most important rabi crops of Pakistan, ठीक है, राबी क्रॉप ऑफ पाकिस्तान है। Level soil is necessary for it so that watering is easy. अगर जो है सॉइल यानी अगर सतह ज़मीन जो है वो बराबर होगी, ठीक है, सतह ज़मीन जो है वो उसका लेवल बराबर होगा तो उसमें जो है पानी इजी ईज़िली खड़ा रहेगा, ठीक है, पानी उसमें रहेगा। Two third of this crops are is growing in canal canal irrigated areas. ये ज़्यादातर कौन से इलाके में होता है? हमने एरिगेट एरिगेशन पढ़ा था, ठीक है, एग्रीगेशन, अगर एरिगेशन हमने जब पढ़ा था तो एरिगेशन क्या कहते हैं, किसे कहते हैं, जिसके अंदर मैंने आपको हमने शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स में कि हमारे फाइव एरिगेशंस होती हैं पाकिस्तान में, वेल्स, ट्यूबवेल्स, किनाल्स, किनाल नहरें जिसमें डैम आ जाएंगे, बराज भी आ सकता है। इसके बाद जो है आपके कारेज एंड स्प्रिंग्स जो अल्लाह ताला ने कुदरती तौर पर चश्मे रखे हुए, ठीक है। तो अगर कनाल देखें तो कनाल है आपका नहरी निज़ाम, ठीक है। नहरी निज़ाम जो है वो नहरी आबपाशी निज़ाम अगर जो होगा जिन इलाकों में तो वो बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट इफ़ेक्टेबल होगा इस क्रॉप के लिए। Total area under this crops is five million hectares, यानी फाइव मिलियन हेकर्स के ऊपर ये तकरीबन इलाके पे फैला होता है। In dry areas other than canal irrigated lands of the country it is grown where winter and summer rains are sure are and abundant. ये गर्मियों और सर्दियों में अगर इसमें बारिश ज़्यादा होगी तो ये बहुत ज़्यादा अच्छी यानी मतलब इसकी ग्रोथ होगी। इसकी ग्रोथ जो है इन पंजाब में मुल्तान, साहिवाल, फैसलाबाद, स्कर्दू, सरगोधा, सॉरी सरगोधा, मुजफ्फराबाद, झंग, बहावलपुर एंड डेरा गाजी खान इन पंजाब, ठीक है। और अगर आप देखें सिंध में, इन सिंध, सखर, हैदराबाद, नौशे Sukkur, Hyderabad, Nawabshah and Khairpur in Sindh, ठीक है। और बलूचिस्तान में अगर आप देखें तो बलूचिस्तान में बलूचिस्तान में आपका खजरात खजदर है और नसीराबाद, लेकिन अभी हमारे खैबर पख्तूनख्वा रह गए हैं तो खैबर पख्तूनख्वा में आपका डेरा इस्माइल ख़ान, पेशावर, बन्नू, चारसद्दा एंड मर्दान है, ठीक है। एंड अगर लास्ट हम देखें तो नसीराबाद और खज Kharzad Kharzad in Balochistan province are important areas of for wheat produce, ठीक है। सो अगर हम देखें इसमें तो पंजाब में सेकंड जो है खैबर पख्तूनख्वा में, सिंध में और बलूचिस्तान की इन इलाकों में जो है ये इसकी गंदम की काश्त होती है, सही है। इसके अंदर आप वीट की जो है वो वीट ग्रेन्स प्रोडक्ट्स देख सकते हैं, आटे की रोटी बनती है, ठीक है। जो है इसके अलावा जो है बहुत सी चीज़ों में ये बिस्किट्स वगैरह में, नगेट्स में और भी बहुत सी चीज़ों में ये इस्तेमाल होते हैं, ठीक है। अब थर्ड क्रॉप्स ऑफ पाकिस्तान जो है वो मेज़ है। मेज़ कहते हैं मकई को। मकई में आपकी छल्लियाँ वगैरह भी आ जाती हैं, इसके अलावा मकई के दाने भी होते हैं जिसमें पॉपकॉर्न वगैरह बनते हैं। आग आप हम देखते हैं आपके बुक के पेज नंबर सेवेंटी थ्री पे मेज़ है, मकई। Maize is use for food and animal fodder. Animal fodder यानी एनिमल्स के जो चार चारा है, एनिमल्स का जो चारा है वो उसके लिए भी इस्तेमाल होता है और हमारी खुराक में भी इस्तेमाल हो सकता है। It is an important crop of kharif. ये खरीफ की इम्पोर्टेंट क्रॉप्स हैं। Most of the maize is grown and in the plains of Peshawar and Mardan Khyber Pakhtunkhwa and Sahiwal, Muzaffarabad, Jhang, Bahawalpur, Dera Ghazi Khan and Okra Okara and Okara etcetera areas in Punjab, ठीक है। पंजाब में ये इलाके हैं और अगर आप के पी के में देखें तो जो पेशावर मर्दान में इस जो मैदानी इलाके हैं उसके अंदर इसकी काश्त होती है, ठीक है। और इसकी अगर आप प्रोडक्ट्स देखें तो प्रोडक्ट्स में आपके जो है मकई के दाने आ जाते हैं, ठीक है। ये छल्ली की डिफरेंट फॉर्म्स हैं, ठीक है। इसके आपके पॉपकॉर्न बनते हैं और भी बहुत सी चीज़ों में इस्तेमाल होता है। तो फूड क्रॉप है ये, ठीक है। ये फूड क्रॉप यानी मतलब हमारे जो ग़िज़ाई अजनास में ये शामिल है। अब आपने अपने कॉपीज निकालना और आज का काम करना है। Seventeen five twenty one homework and Monday. Unit number seven है आपका page number eighty. Question number third है analyse the distribution of major crops in Pakistan. Answer write करें major crops of Pakistan. Two major crops of Pakistan, Rabi season and Kharif season. Rabi season, Rabi crops are sown in winter. Sown का मतलब होता है ग्रो की जाती हैं, उगाई जाती हैं।
जो है वो विंटर में, अक्टूबर में and harvested in the summer में and these included wheat, barley, gram etcetera. Okay, question अच्छा पॉइंट नंबर टू है kharif season. Kharif crops begin the first sowing season starting from April to June and is harvested, यानी मतलब कटाई की जाती है इसकी during October to December and these included rice, sugarcane, cotton, maize, etc. So MajorCropsOfPakistanPart2S described below. Rice. Rice is an important kharif crops, um, crops of Pakistan. Hot humid climate, abundant rain and rich so, soft solid soil is best suited for this crops. ठीक है, यानी मतलब अगर हम राइस का देखें तो ये कौन सी क्रॉप आती है हमारी खरीफ सीज़न की जो है वो क्रॉप है। ठीक है, खरीफ क्रॉप है पाकिस्तान की। हॉट ह्यूमिड क्लाइमेट है, इसमें बहुत ज़्यादा जो है गर्म मरतूब इलाका जो होता है, गर्म मरतूब आबो हवा जो होता है इसके लिए बहुत ज़रूरी होता है। अबंडेंट बहुत ज़्यादा बारिश होना कसरत से, and rich soil, soft soil और जो ज़मीन का है वो नर्म होना इसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ठीक है, बेस्ट है। वीट देखें, wheat is most important rabi crop of Pakistan. Level soil is necessary for it so that watering is easy. In Punjab, Khyber Pakhtunkhwa, Sindh and Balochistan provinces are important areas for, uh, for wheat produce. ठीक है, मेज़ देखें, अगर मेज़ क्या होता है, मक्की that is used for food and animal fodder. It is an important crops of kharif. Most of the maize uh, is grown in KPK यानी खैबर पख्तूनख्वा and areas in Punjab. ठीक है, खैबर पख्तूनख्वा में भी ये उगाई जाती हैं और इसके अलावा पंजाब में भी। ठीक है, I hope you can understand. इंशाल्लाह आपको समझ आ गई कि इसे आपने अच्छे तरीके से याद करने हैं, हाईलाइटेड पॉइंट्स अपने बुक पे हाईलाइट करने हैं और इसको अपनी कॉपीज़ पे लिखना भी है। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।